नोट्स बना के, चैप्टर को एग्जाम से पहले दोबारा से रीड करके भी अगर डिजायर्ड मार्क्स नहीं आ रहे ना, तो कहीं ना कहीं आप ये 80-20% वाले रूल को ना जानने की गलती कर रहे हो। इसका मतलब ये होता है कि एग्जाम में किसी भी टॉपिक या किसी भी चैप्टर की बात कर लो, उस चैप्टर में 80% मार्क्स आपके 20% की गई पढ़ाई से आते हैं। उस 20% पढ़ाई में अगर कमी है तो वो 80% मार्क्स तो भूल ही जाओ। तो हम जब भी कोई चैप्टर स्क्रैच से पढ़ रहे हो या उसे दोबारा से रिवाइज क्यों ना कर रहे हो, उसके जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, मोस्टली जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में से आते हैं, उन क्वेश्चंस को अगर हम नहीं पढ़ के जा रहे हैं तो हमारी मेहनत एक तरीके से बेकार होगी। तो उस 20% स्टडी को आप बिल्कुल सॉर्ट करिए ताकि आपके 80% मार्क्स बिल्कुल सिक्योर हो सके। So I hope you enjoyed this study technique. I will see you next time. Don't forget to follow.